फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं वीस और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel nursing lecture and job. Friends, मैं आप लोग के लिए फिर से obg nursing जो सब्जेक्ट होता है बीएससी नर्सिंग फोर्थ ईयर वालों के लिए, ठीक है, उसके लिए मैं जो है आज normal puerperium का वीडियो लेकर आई हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको नर्सिंग से रिलेटेड सारी न्यूज़, सारी वैकेंसी ऑल इंडिया में, ऑल स्टेट से सभी जगह की वैकेंसी आपको मिल सके। चाहे सीएचओ की वैकेंसी हो, रेलवे नर्स की वैकेंसी हो, स्टाफ नर्स की वैकेंसी हो, नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी हो, सारी वैकेंसी का डिटेल आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करने पर ही आपको ये सारी नोटिफिकेशन तुरंत टाइम रहते ही मिल जाएगी और आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो मैंने और क्लास का वीडियो बनाया है, जैसे कि विटामिन्स का न्यूट्रिशन वालों के लिए, बीएससी नर्सिंग फर्स्ट ईयर के लिए, और जो रिसर्च सब्जेक्ट है फोर्थ ईयर वालों के लिए, उसका भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। आज obg का मैं पूरा एक एक डिटेल बताऊंगी कि क्या होता है normal puerperium, डिलीवरी के बाद कैसे होता है, कितना अमाउंट में ब्लीडिंग होती है, कितना चेंजेस होता है यूट्रस में, ठीक है, कितने दिनों में वो रिकवर होता है, नॉन प्रेग्नेंट स्टेट पे आता है। ये सारा चीज़ मैं आपको पूरा एक एक डिटेल में बताऊंगी। ये सिर्फ आपके थ्योरी के लिए ही नहीं, ये आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स क्वेश्चन होंगे उसके लिए भी ये जो मैं आज का जो आप लोग को क्लास नोट्स दूंगी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप इसको पूरा ज़रूर देखिएगा, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप थ्योरी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, बीएससी नर्सिंग फोर्थ ईयर की एग्जामिनेशन का प्रिपेयर कर रहे हैं, उसके लिए भी है एग्ज़ाम के लिए, और साथ में कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए भी, ये दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को पूरा को देखना, अच्छे से समझना, और समझना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आप लोग का प्रॉब्लम सॉल्व करूँगी। और अच्छे से समझ आए तो भी कमेंट करना, हमारा मोटिवेशनल बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। आज का जो normal puerperium है वो क्या होता है देखते हैं हम लोग। तो फ्रेंड्स normal puerperiums जो है वो क्या होता है कि जैसे डिलीवरी होती है, ठीक है, डिलीवरी के टाइम में जैसे ही बेबी का एक्सपल्सन होता है और जो प्लेसेंटा है उसका एक्सपल्सन होता है, उसके बाद जो टाइम होता है उस टाइम से लेकर 6 वीक तक का जो टाइम होता है वो क्या कहलाता है, परप्यूरम, ठीक है। उस टाइम को हम लोग जो 6 डिलीवरी के बाद से जो 6 वीक का जो टाइम होता है उसको क्या बोलते हैं, परप्यूरम, normal puerperium, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं पूरा एक एक डिटेल कि क्या होता है, कैसे होता है उसको।
तो यहाँ पे देखिए कि what is puerperium, कि परप्यूरम क्या होता है। डेफिनेशन आप लोग इसको बना सकते हैं, मैं डेफिनेशन भी आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे देखिए, पीरियड फॉलोइंग चाइल्ड बर्थ कब होता है ये? चाइल्ड बर्थ के टाइम में। Pelvic organ and other body tissue, और इसमें कौन कौन से ऑर्गन होते हैं? Pelvic organ and other body tissue revert to pre pregnant state. ठीक है, क्या होता है? Period following child birth, pelvic organ and other body tissue revert to pre pregnant state. मतलब जो हमारे पेल्विक ऑर्गन है और बॉडी टिश्यू है वो क्या होता है, चाइल्ड बर्थ के तुरंत बाद क्या हो जाते हैं कि वो प्री प्रेग्नेंट स्टेट में आने के लिए प्रिपेयर करते हैं। ठीक है, जो हमारा जो यूट्रस है, ठीक है, वो एब्डोमेन से ऊपर होता है। ठीक है, जैसे आप जानते हैं कि प्रेगनेंसी के टाइम में जैसे ही बेबी डिलीवर होता है तो यूट्रस जो है इन्वॉल्यूशन होने लगता है, उसी को बोलते हैं जो यूट्रस अपने नॉन प्रेग्नेंट स्टेट में आने के लिए प्रिपेयर होता है, उसी प्रोसेस को बोलते हैं इन्वॉल्यूशन। ठीक है, इन्वॉल्यूशन बोलते हैं। और फिर यहाँ पे देखिए एनाटॉमिकल एंड फिजियोलॉजिकल कुछ कुछ चेंजेस भी होते हैं। तो मैं आपको डेफिनेशन बताती हूँ what is puerperium. तो यहाँ पे देख रहे हैं आप कि after birth to 6 weeks all body tissue revert back in pregnant and non pregnant state, sorry revert back in pre pregnant and non pregnant state. ठीक है, इसी को बोलते हैं क्या? परप्यूरम। नॉर्मल परप्यूरम इसी को ही बोलते हैं। आफ्टर बर्थ, बर्थ के बाद और जैसे ही बेबी का बर्थ होता है और 6 वीक, ठीक है, जो 1.5 महीना का जो टाइम होता है बर्थ के बाद से, उस टाइम को क्या बोलते हैं? normal puerperium. क्योंकि उस टाइम में क्या होता है, जितने बॉडी टिश्यू होते हैं, पेल्विक ऑर्गन होते हैं, वो क्या होते हैं? रिवर्ट बैक होते हैं, मतलब अपने प्री प्रेग्नेंट स्टेट पे आते हैं या नॉन प्रेग्नेंट स्टेट पे आते हैं। इसी को ही क्या बोलते हैं? इन्वॉल्यूशन, इन्वॉल्यूशन पेल्विक ऑर्गन का। ठीक है, यूट्रस का इन्वॉल्यूशन या पेल्विक ऑर्गन का इन्वॉल्यूशन, इसी को ही बोला जाता है। तो ये रहा पूरा डेफिनेशन है, आप इसको याद कर सकते हैं और समझ के भी लिखेंगे तो भी अच्छा है आपके लिए। तो ये बहुत ही इजी है और बहुत ही इजी लैंग्वेज में बताने का ट्राई कर रही हूँ आप लोग को। ठीक है, तो ये रहा डेफिनेशन हमारा। फिर यहाँ पे देखिए कि जो हमने देखा था कि परप्यूरम क्या होता है, उसमें देखिए कि पीरियड फॉलोइंग चाइल्ड बर्थ, की चाइल्ड बर्थ के बाद से पेल्विक ऑर्गन अदर टिश्यू का revert to pre pregnant state, ठीक है, एनाटॉमिकल एंड फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते हैं। फिर कि begin as soon as placenta is expelled, जैसे ही प्लेसेंटा एक्सपेल्ड होता है उस टाइम के बाद से ये जो टाइम स्टार्ट हो जाता है, लास्ट फॉर अपेक्स 6 वीक्स, ठीक है, या 42 डेज तक के होते हैं। मैंने पहले ही बताया चाइल्ड बर्थ के तुरंत बाद से लेकर के 6 वीक्स तक का जो टाइम होता है या 42 डेज या 1.5 मंथ का जो टाइम होता है वो क्या कहलाता है? normal puerperium. ठीक, और इसके 3 स्टेज होते हैं, तो वो स्टेजेस कौन कौन से हैं मैं बताती हूँ आपको। ये देखिए, ये हैं वो 3 स्टेज। यहाँ से तो फर्स्ट स्टेज क्या है? Immediate, second early, third remote, या इसमें एक और ऐड कर लेना रिमोट या डिले, ठीक है। तो तीन स्टेज होते हैं परप्यूरियम के, normal puerperium के। कौन कौन सा? इमीडिएट विद इन 24 our, यानी कि जैसे बर्थ होता है, बर्थ से 24 आवर्स तक का टाइम क्या कहलाता है? इमीडिएट, ठीक है। अर्ली 24 our to 7 days तक का टाइम क्या कहलाता है? अर्ली परप्यूरम। रिमोट या डिलेड परप्यूरम किसको बोलते हैं? अप टू 6 वीक्स, जो कि 7 वीक या सॉरी 1 वीक टू 6 वीक तक का जो टाइम होता है उसको बोलते हैं अप टू रिमोट या डिलेड परप्यूरियम, ठीक। तो यहाँ पे जो तीन स्टेज है कौन कौन से हैं? इमीडिएट, अर्ली और रिमोट या डिलेड, ठीक है। इमीडिएट का टाइम बर्थ टू 24 आवर्स, ठीक, और ये 24 आवर्स टू 7 डेज या 1 वीक, और ये 1 वीक टू 6 वीक्स, ठीक। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, इमीडिएट, अर्ली, रिमोट या डिलेड, ठीक। तो ये रहा तीन स्टेज ऑफ परप्यूरियम। फिर यहाँ पे देखिए इन्वॉल्यूशन ऑफ the uterus, कि जो यूट्रस होता है उसका इन्वॉल्यूशन, यानी कि जब प्रेगनेंसी के बाद जैसे ही डिलीवरी होती है बेबी की, एक्सपल्शन होता है प्लेसेंटा का, प्लेसेंटा आउट होता है बॉडी से, ठीक है, यूट्रस से। तो उसके बाद से जैसे ही उसके जस्ट तुरंत बाद से ही यूट्रस जो है अपने प्री प्रेग्नेंट स्टेट में आने के लिए प्रिपेयर हो जाता है। तो उस टाइम का जो यूट्रस होता है वो कैसा होता है उसको देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे एनाटॉमिकल कंडीशन यूट्रस का at delivery 20 into 12 into 7.5 and approx 1000 gram, ठीक। तो यहाँ पे देखिए जो यूट्रस का लेंथ होता है, ठीक है, वो 20 सेंटीमीटर होता है, जो वाइड होता है वो 12 सेंटीमीटर होता है, और जो थिकनेस होता है वो कितना होता है? 7.5 सेंटीमीटर, और उनका वेट जो होता है वो 1000 ग्राम, ठीक है। जो यूट्रस का जो वेट है उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होता है, ठीक है, वो वैसे ही होता है आफ्टर डिलीवरी ऑफ बेबी, ठीक है। बेबी के डिलीवरी होने के बाद भी जो यूट्रस का वेट है वो 1000 ग्राम ही होता है, ठीक है। तो ये जो है लेंथ हो जाता है 20 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर वाइड चौड़ाई हो जाती है उसकी, 7.5 सेंटीमीटर थिकनेस हो जाती है और 1000 ग्राम उसका वेट रहता है। ये यूट्रस का है, ठीक है। After involution revert to non pregnant size of, जो नॉन प्रेग्नेंट का जो साइज वेट होता है यूट्रस का वो 60 ग्राम होता है, ठीक है। जब प्रेगनेंसी होती है या प्रेग्नेंट टर्म प्रेग्नेंट होते हैं उस टाइम क्या होता है, ये 1000 ग्राम, 1000 ग्राम का हो जाता है हमारा जो यूट्रस होता है वो। और नॉन प्रेग्नेंट नॉर्मल कंडीशन में कितना होता है, 60 ग्राम का, ठीक। फिर यहाँ पे देखते हैं lower uterine segment isthmus in a few weeks, और जो हमारा यूट्रस है डिलीवरी के बाद एक वीक के अंदर, ठीक है, या कुछ वीक्स में क्या होते हैं, ये हमारे इस्थमस लोअर यूटेराइन सेगमेंट में आ जाते हैं, एब्डोमेन और किसके बीच में, सिम्फाइसिस प्यूबिस, ठीक है। जो सिम्फाइसिस प्यूबिस होते हैं और एब्डोमेन होते हैं उसके बीच में क्या होता है हमारा यूट्रस, ठीक। फिर फिर contour of cervix regain in 6 weeks, और जो सर्विक्स है वो भी 6 वीक्स में ही प्री प्रेग्नेंट स्टेट में आने के लिए प्रिपेयर होता है। External os never revert back to nulliparous state. और जो सर्विक्स में आप लोग को पता होगा दो ओस होते हैं, ठीक है। सर्विक्स में कौन कौन सा, इंटरनल ओस और एक्सटर्नल ओस। तो जो इंटरनल ओस, जो external os never revert back to nulliparous state, ठीक है। जो एक्सटर्नल ओस होता है, बाहरी वाला जो एक्सटर्नल ओस होता है सर्वाइकल ओस, ठीक है, वो क्या होते हैं, वो नलीपेरस जो होते हैं उनके में रिवर्ट बैक नहीं हो पाते, मतलब कि अपने पहले वाले स्टेट में नहीं आ पाते हैं, ठीक है जी। नलीपेरस यानी कि जिन्होंने एक भी बार प्रेगनेंसी कंसीव नहीं किया है, ठीक है। तो ये रहा पूरा all about involution of uterus, ठीक है। यूट्रस का इन्वॉल्यूशन होने पे क्या क्या चेंजेस होते हैं वो ये रहा। I hope कि आपको अच्छे से समझ आया हो। फिर देखते हैं, हाँ यहाँ पे देखिए कि जो फंडल हाइट है जस्ट डिलीवरी के बाद, जैसे यहाँ तक होता है पूरा डिलीवरी के टाइम में, ठीक है। तो जैसे ही डिलीवरी होता है, जैसे ही बेबी आउट होता है, प्लेसेंटा आउट होता है, तो जो फंडल हाइट है वो डिलीवरी के टाइम में यहाँ, ठीक है। फिर आप देख रहे हैं 1 डे में क्या है, 2 डे में क्या है, 3 डे में, 4 डे में, 5 6 7 8 9, तो 9 डेज तक देखिए ये जो है वो अपने पेल्विक ऑर्गन पे आ गए हैं, ठीक है, एब्डोमेन और सिम्फाइसिस प्यूबिस के बीच में। फिर देखते हैं clinical assessment of involution of uterus. तो जो क्लिनिकल असेसमेंट करते हैं यूट्रस का, उसमें क्या क्या होता है इन्वॉल्यूशन में। Fundus lie 13.5 centimetre above symphysis pubis for the first 24 hour following delivery, ठीक है। जैसे ही डिलीवरी होता है, ठीक है, ये हमारा क्या है, सिम्फाइसिस प्यूबिस, ठीक, और ये हमारा क्या है, एब्डोमेन है। तो इस एब्डोमेन और सिम्फाइसिस प्यूबिस के बीच में आ जाता है हमारा यूट्रस, ठीक है। जो हमारा यूट्रस होता है वो सिम्फाइसिस प्यूबिस और एब्डोमेन के बीच में आ जाता है डिलीवरी के बाद। कितने टाइम बाद, 24 आवर, यानी कि 1 डे में ही ये सिम्फाइसिस प्यूबिस और एब्डोमेन के बीच में आ जाता है, ठीक है, ऐसा कहा गया है। और ये जो है 13.5 सेंटीमीटर एबव, यानी कि ये सिम्फाइसिस प्यूबिस है, इससे 13.5 सेंटीमीटर ऊपर में ही हमारा क्या होता है, यूट्रस होता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं। फिर steady decrease by 0.5 centimetre in next 24 hour, और ये जो होते हैं 0.5 सेंटीमीटर नेक्स्ट 24 our में और नीचे आ जाते हैं। फिर day 14 not palpable pelvic organ, और जो पेल्विक ऑर्गन होते हैं जो एब्डोमेन तक जो होता है, ठीक है, तो ऐसे प्रेगनेंसी के टाइम में जस्ट डिलीवरी के बाद उसको पॉल्पेट करने से थोड़ा बहुत फील होते हैं, बट डे 14 डे के बाद कुछ पल्पेशन नहीं होता है, कुछ फील नहीं होता है, वो अपने नॉर्मल स्टेट में आ जाते हैं, इसलिए कंप्लीटेड बाय 6 वीक। और जो नॉर्मल जो प्री प्रेग्नेंट स्टेट में वो 6 वीक 1.5 मंथ 42 डेज में वापस आ जाते हैं, ठीक है, 42 डेज में, 6 वीक्स में या 1.5 मंथ में, ठीक है। तो ये पूरा रहा involution of uterus से ही रिलेटेड, जो हमने पहले भी पढ़ा था। तो यहाँ पे क्या क्या बोला गया है कि 13.5 सेंटीमीटर एबव होता है सिम्फाइसिस प्यूबिस से 24 आवर में जो यूट्रस होता है वो, और 0.5 सेंटीमीटर के क्या होते हैं 24 आवर में जो है डिक्रीज होते जाते हैं। फिर जो है डे 14 में कुछ भी पाल्पेबल नहीं होते हैं क्योंकि वो अपने नॉर्मल स्टेट में पहुंच जाए रहते हैं। कंप्लीट बाय 6 वीक, और जो है 6 वीक में क्या होते हैं कंप्लीट होते हैं। क्या ये सब हम लोग यूट्रस के ही बारे में पढ़ रहे हैं। जो हमारा यूट्रस है आफ्टर डिलीवरी, डिलीवरी के बाद अपने नॉर्मल नॉन प्रेग्नेंट स्टेट में आने में कितना टाइम लगाता है और क्या क्या चेंजेस होती हैं, ठीक है। तो ये जो डायग्राम देखे हैं ना आप लोग, इसी को ही बोलते हैं involution of uterus, यानी कि जो यूट्रस यहाँ तक जो रहता है वो अपने पेल्विक ऑर्गन में जो हमारे नॉर्मल कंडीशन पे होता है उसी को ही हम लोग यहाँ पे बोलते हैं normal puerperium, ठीक है, और involution of uterus. फिर यहाँ पे देखते हैं involution of other pelvic structure. जो अदर पेल्विक स्ट्रक्चर जैसे सर्विक्स हो गए, मसल्स हो गए और लिगामेंट्स हो गए और वेजाइना हो गए, ये सारी चीज़ का भी इन्वॉल्यूशन होता है, मतलब ये भी अपने normal condition pre pregnant state पे आते हैं। तो क्या क्या चेंजेस होते हैं ये सब में देखते हैं पहले। तो यहाँ पे देखिए आप, वेजाइना का है 4 to 8 weeks, इनको जो है 4 to 8 weeks लगते हैं। Does not revert to original state, और जो फीमेल्स है एक बार प्रेग्नेंट हो गई है फिर उसके बाद ये अपने जो प्री प्रेग्नेंट स्टेट है उसमें रिवर्ट नहीं होते हैं पूरे, मतलब एकदम पूरी तरीके से वो प्री प्रेग्नेंट स्टेट में नहीं आते हैं, मतलब उसमें थोड़ा चेंजेस स्ट्रेचिंग रहता ही है, ठीक है। फिर लॉन्ग टाइम डस, फिर यहाँ पे देखते हैं ब्रॉड एंड राउंड लिगामेंट जो होते हैं, long time does not stretching during parturition, ठीक है। और ये भी जो क्या होते हैं ये भी अपने नॉर्मल स्टेट में पूरी तरीके से नहीं आ पाते। फिर देखते हैं यहाँ पे pelvic floor and fascia, long time does not stretching during parturition, ये भी सेम वैसे ही होते हैं, ठीक है। मतलब फर्स्ट टाइम डिलीवरी होने के बाद, वन बेबी कंसीव करने के बाद आफ्टर डिलीवरी जो पेल्विक ऑर्गन होते हैं उसमें कुछ कुछ चेंजेस हो ही जाते हैं, वो एकदम से अपने प्री प्रेग्नेंट स्टेट में नहीं आ पाते हैं, लेकिन यूट्रस जो होता है वो अपने प्री प्रेग्नेंट स्टेट में आ जाता है। कब तक में? 6 वीक्स में, उसी को बोलते हैं involution of uterus, ठीक है। फिर देखते हैं तो यहाँ पे आप लोग लोचिया देख रहे हैं, ठीक है।
फिर लोचिया क्या होता है? After birth to 14 days cervical and vaginal secretion, ठीक है। क्या होता है लोचिया? लोचिया एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टर्म है obg में, आपको जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसमें भी आ सकता है, ठीक है। इसका भी टाइप्स होते हैं, तो मैं पूरा डिटेल बताती हूँ कि लोचिया क्या है। तो फिर आफ्टर बर्थ, बर्थ के जैसे ही बाद and 14 days cervical and vaginal secretion होता है, ठीक है। जो ब्लीडिंग होती है बेबी के आउट होने के बाद, प्लेसेंटा के आउट होने के बाद, उसको बोलते हैं लोचिया। और ये कब तक होता है? बर्थ के तुरंत बाद से लेकर के 14 to 15 days तक, उसको बोलते हैं हम लोग लोचिया, ठीक है। It may last up to 21 day, और ये जो है 21 डे तक भी हो सकता है। फिर लोचिया, और ये कितने टाइप के होते हैं? यहाँ पे देखिए 3 टाइप के होते हैं लोचिया। कौन कौन सा? लोचिया रुब्रा जो कि रेड कलर का होता है, इस पे क्या होता है? आरबीसी होते हैं, और ये कब तक होता है? 1 to 4 days तक, ठीक है। लोचिया रुब्रा क्या होता है? रेड कलर का होता है, क्योंकि इसमें आरबीसी होते हैं इसलिए ये रेड कलर का होता है, और ये कब तक ब्लीडिंग होती है? 1 to 4 days तक। फिर देखते हैं लोचिया सिरोसा। लोचिया सिरोसा कौन से कलर का होता है? येलो कलर का होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसमें डब्ल्यूबीसी पाई जाती है, और ये जो है 5 to 9 days तक सिक्रीट होता है। फिर उसके बाद आता है लोचिया अल्बा, ये होता है वाइट कलर का। क्यों होता है वाइट कलर का? क्योंकि इसमें डेसिडुअल टिश्यूज वगैरह रहते हैं, और ये जो है 10 to 15 days तक सिक्रीशन इसका होता है, ठीक है। तो ये रहा पूरा लोचिया। और बताती हूँ मैं लोचिया क्या होता है उसको। तो ये लोचिया जो है 3 टाइप का होता है। लोचिया रुब्रा जो कि रेड कलर का होता है, रेड कलर का क्यों होता है? आरबीसी की वजह से, ड्यू टू आरबीसी होती है वो ब्लड में, और ये 5 डेज तक होते हैं, 1 to 4 days तक। फिर लोचिया सीरोसा जो है येलो कलर के ड्यू टू डब्ल्यूबीसी, और ये 5 to 9 days तक होते हैं। फिर लोचिया अल्बा वाइट कलर के होते हैं ड्यू टू डेसिडुअल टिश्यू के सिक्रीशन की वजह से, और ये जो है 10 to 15 days तक होते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए जो लोचिया होता है उसका पीएच कितना होता है? अल्कलाइन होता है, ठीक है। जो लोचिया है उसका पीएच जो है अल्कलाइन होता है। ऑर्डर इसका फिशी स्मेल आता है, जो मछली का जो स्मेल आता है ना वैसी टाइप से वाली स्मेल आते हैं। लोचिया जो सिक्रीट होता है आफ्टर डिलीवरी 14 डेज तक का उसका। फिर अमाउंट ऑफ ब्लीडिंग, जो ब्लीडिंग का अमाउंट है वो टोटल कितना होता है? 350 ml। Total secretion कितना होगा? 350 ml, मतलब जो 14 दिन में हमारा सिक्रीशन होना है आफ्टर डिलीवरी वो टोटल है 350 ml। लेकिन जो 250 ml है इन फर्स्ट वीक में ही क्या हो जाता है? 250 ml जो है सिक्रीट हो जाता है, और जो बचता है 100 ml वो बाकी के 14 डेज तक सिक्रीट होता है, ठीक है। तो ये रहा पूरा लोचिया से रिलेटेड। और मैं बताती हूँ अभी। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप vaginal discharge for first fortnight during puerperium, odour इसका फीसी होता है, कलर एंड कंपोजिशन। यहाँ पे देखिए लोचिया रुब्रा, ये जो रेड दिखा रहे हैं ये जो रेड कलर का है वो क्या है, लोचिया रुब्रा, ठीक है। और ये जो है लोचिया सीरोसा और ये जो है लोचिया अल्बा। यहाँ पे आपको कलर में डिफरेंस दिख जा रहा है। फिर यहाँ पे देखिए 1 to 4 days क्या होता है, ये लोचिया जो मैंने पहले ही बताया था क्योंकि इसमें RBC होते हैं। और यहाँ पे देखिए और क्या क्या होते हैं, फिटल मेम्ब्रेन होते हैं, ब्लड होते हैं, डेसिडुअल स्ट्रेट होते हैं और लैनगो होते हैं, म्यूकोनियम, ये सारे चीज़ इसमें प्रेजेंट होते हैं। ये लोचिया रुब्रा रेड कलर का होता है, ठीक है। फिर देखते हैं लोचिया सीरोसा, ये 5 to 6 days 9 days तक के होते हैं। ये ल्यूकोसाइट यानी कि WBC present होते हैं, म्यूकस, वुंड, एक्सीडेट और माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसमें प्रेजेंट होते हैं। ये होता है लोचिया सीरोसा। ये येलोइश कलर के भी होते हैं, ठीक है, मतलब हल्का रेड होता है ये। फिर उसके बाद लोचिया अल्बा, ये जो है वाइट कलर के होते हैं और इसमें 10 to 15 days तक होता है। इसमें डेसिडुअल टिश्यू सेल प्रेजेंट होते हैं, ल्यूकोसाइट होते हैं, म्यूकस कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रीन और crystalline fatty epithelial cell micro organism, ये सारे इसमें प्रेजेंट होते हैं। किसमें, लोचिया अल्बा। तो ये तीन टाइप की जो लोचिया है, लोचिया रुब्रा, लोचिया सीरोसा और लोचिया अल्बा। यहाँ पे कलर के अकॉर्डिंग भी दिया है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। और क्या क्या कंपोजिशन है वो मैंने पहले बता दिया। अगर आपको नोट्स बनाना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट्स बना सकते हैं। आपको समझना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं आपके लिए आपका जो प्रॉब्लम रहेगा उसको सॉल्व करूँगी नेक्स्ट वीडियो पे। तो फिर देखते हैं आगे। ये रहा लोचिया कंप्लीट हुआ हमारा। फिर जो ब्लीडिंग होती है वो कितना अमाउंट में होती है, कैसे होती है, जो normal puerperium है और लोचिया का जो ब्लीडिंग है, जो 14 डेज तक की ब्लीडिंग होती है, लोचिया रुब्रा सीरोसा और जो लोचिया अल्बा, ये सारी जो ब्लीडिंग है वो कितने अमाउंट में होती है, कौन से एक्सेसिव होती है कि नॉर्मल ब्लीडिंग होती है, ये सारा चीज़ जो है क्लिनिकल फाइंडिंग से पता चलती है। तो यहाँ पे देखिए जो ब्लीडिंग है वो कैसी कैसी होती है। तो फर्स्ट जो है स्कैंटी ब्लीडिंग, ठीक है, scanty bleeding less than 2.5 centimetre per hours. जो फीमेल्स जो है पैड यूज़ करती हैं, ठीक है, जो फीमेल्स पैड यूज़ करती हैं, अगर उसमें जो ब्लीडिंग है मात्र कितना है, 2.5 सेंटीमीटर से भी कम है, तब वो क्या होंगे, स्कैंटी ब्लीडिंग के अंदर आएंगे पर आवर में, ठीक है, एक घंटे के अंदर में। फिर लेस अमाउंट कब होगा, लेस देन 10 सेंटीमीटर। अगर वुमेन्स का जो ब्लीडिंग है वो पर आवर में एक घंटे में 10 सेंटीमीटर से कम हो रहा है, तब वो किसके अंदर आएगा, लेस अमाउंट में, ठीक है। फिर मॉडरेट अमाउंट में कब आएगा, लेस देन 15 सेंटीमीटर। अगर वो 15 सेंटीमीटर तक का ब्लीडिंग हो रहा है एक घंटे में, तो वो किसके अंदर आएगा, मॉडरेट अमाउंट के अंदर। फिर हैवी अमाउंट हैवी अमाउंट में complete pad saturation within 1 hour, और हैवी अमाउंट ब्लीडिंग कब होगा, जब कम्प्लीटली जो पैड हुए हैं जो वो वुमेन्स यूज़ करती हैं वो वाला पैड, ठीक है, तो अगर वो 1 आवर्स में कम्प्लीटली सेचुरेशन हो जा रहा है, ठीक है, तो इसको बोलेंगे हैवी ब्लीडिंग। फिर उसके बाद excessive amount complete pad saturation within 15 minute, ठीक है, जब 15 मिनट्स में एक पैड पूरी तरीके से सेचुरेशन हो जाती है तो उसको बोलते हैं एक्सेसिव अमाउंट ब्लीडिंग, ठीक। तो यहाँ पे आपको समझ आया होगा स्कैंटी कब बोलेंगे ब्लीडिंग को, जब वो 2.5 सेंटीमीटर से कम हो रहा है ब्लीडिंग और जो पैड है उसका 2.5 सेंटीमीटर तक का ही वो सिक्रीशन हो रहा है, ठीक है, पर एक घंटे में। लेस अमाउंट कब बोलेंगे, 10 सेंटीमीटर से लेस है तब। मॉडरेट कब बोलेंगे, 15 सेंटीमीटर से कम हो रहे हैं तब एक एक घंटे में। फिर हैवी अमाउंट कब बोलेंगे, एक घंटे में पूरा कंप्लीट पैड जो है सेचुरेशन हो गया है। फिर एक्सेसिव कब बोलेंगे, जब ये 15 मिनट्स में ही हो जाएंगे पूरा कंप्लीट, ठीक है। तो ये रहा पूरा ब्लीडिंग का टाइप कि उसको कौन कौन से वो बोलेंगे, ठीक है। तो अगर ये तो नॉर्मल कंडीशन है, मॉडरेट और हैवी ब्लीडिंग कब होगा, इन्फेक्शन के कंडीशन पे, ठीक है, इन्फेक्शन रहेंगे तो। और जो एक्सेसिव ब्लीडिंग है वो सब इन्वॉल्यूशन, जो इन्वॉल्यूशन है यूट्रस का वो अच्छे से नहीं हो पाएगा, उस कंडीशन में क्या होगा, एक्सेसिव ब्लीडिंग होगा। और हैवी अमाउंट और मॉडरेट ब्लीडिंग कब होगा, इन्फेक्शन के केस पे, ठीक है। तो ये रहा ब्लीडिंग जो लोचिया में होती हैं वो। फिर जो चेंजेस आते हैं ब्रेस्ट में, ठीक है, जैसे यूट्रस में चेंजेस आ रही हैं, सर्विक्स में चेंजेस होती हैं, वेजाइनल में चेंजेस होती है, ठीक है, वैसे ही क्या होते हैं हमारे ब्रेस्ट में भी चेंज होते हैं आफ्टर डिलीवरी। तो यहाँ पे देखिए मैमोजेनेसिस किसको बोलते हैं, mammary duct gland grow and development. जो हमारे ब्रेस्ट में जो मेमोरी ग्लैंड होते हैं, ठीक है, उसमें क्या होते हैं, ग्रोथ होते हैं और वो डेवलप होते हैं, ठीक है। जो मिल्क है उसकी सिक्रीशन, उसके प्रोडक्शन के लिए ऐसा होता है, उसको बोलते हैं मैमोजेनेसिस। फिर लैक्टोजेनेसिस यानी कि initiation of milk secretion in alveoli, जो हमारे एल्वियोलाई है वहाँ पे जो मिल्क का पहुँचना, ठीक है, इनिशिएशन होना, उसको क्या बोलते हैं, लैक्टोजेनेसिस। फिर गैलेक्टोपोएसिस किसको बोलते हैं, मेंटेनेंस ऑफ लैक्टेशन, जो लैक्टेशन हमारे ब्रेस्ट में मेंटेन रहता है, ठीक है, मिल्क का सिक्रीशन, मिल्क का फॉर्मेशन, प्रोडक्शन, ये सारा जो मेंटेन रहता है उसको क्या बोलते हैं, गैलेक्टोपोएसिस। फिर galactokinesis, removal of milk from gland, जो ग्लैंड होते हैं, ठीक है, जो मेमोरी ग्लैंड होते हैं वहाँ से किसका रिमूवल होना, मिल्क का, ठीक है, वो क्या कहलाता है, गैलेक्टोकाइनेसिस। तो ब्रेस्ट में कौन कौन से चेंजेस होते हैं, मैमोजेनेसिस, लैक्टोजेनेसिस, गैलेक्टोजेनेसिस और गैलेक्टोकाइनेसिस, सॉरी गैलेक्टोपोएसिस और गैलेक्टोकाइनेसिस। तो ये चार चेंजेस हैं वो ब्रेस्ट में हमको देखने को मिलती है, ब्रेस्ट एंड लैक्टेशन में। फिर देखते हैं बाकी चेंजेस।
फिर यहाँ पे देखिए कि और क्या क्या चेंजेस होती है, जैसे पल्स रेट है, पल्स रेट जो है नॉर्मल से इंक्रीज हो जाता है क्योंकि ब्लीडिंग कम होती है, ठीक। और फिर टेम्परेचर भी है नॉर्मल जो 37 डिग्री सेल्सियस होते हैं उससे 37 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, 0.2 डिग्री सेल्सियस हो जाते हैं। तो यहाँ पे टेम्परेचर भी हमारा इंक्रीज हो जाता है puerperium की कंडीशन में। फिर ब्लड लॉस, जो ब्लड लॉस होते हैं वेजाइनल डिलीवरी जो नॉर्मल डिलीवरी होते हैं उसमें 500 ml होते हैं। सिजेरियन सेक्शन जो सर्जरी के थ्रू जो डिलीवरी होते हैं उसमें क्या होते हैं, 1000 ml blood loss होते हैं। फिर हिस्टेक्टोमी जो करते हैं, ठीक है, यानी कि जो ऑपरेशन होता है हिस्टेक्टोमी, जो हिंदी में बोलते हैं ना, जो नसबंदी बोलते हैं, ठीक है, वो उसका जो ऑपरेशन होता है उसको बोलते हैं हिस्टेरेक्टोमी। और इसमें जो है 1500 ml blood का लॉस होता है। फिर यहाँ पे देखिए, ठीक, जो हिस्टेक्टोमी होता है, हिस्टेक्टोमी में कितना होता है, 1500 ml blood का लॉस होता है जब हिस्टेक्टोमी ऑपरेशन किया जाता है तब। फिर वाटर लॉस कितना होता है, जो puerperium का स्टेज है उसमें वाटर लॉस कितना है, तो 2 litre water loss in first week. जो फर्स्ट वीक है उसमें क्या होता है, 2 लीटर वाटर लॉस होता है, ठीक है। जो फर्स्ट वीक का जो ब्लीडिंग होता है ना, जो स्कैंटी ब्लीडिंग, जैसे जो 1 to 5 days तक लोचिया सिरोसा, लोचिया क्या होता है, सॉरी, जो मैंने ये जो हिस्टेक्टोमी है वो नसबंदी वाला बोला, वो नहीं होता है। यहाँ पे जो हिस्टेक्टोमी होता है वो रिमूवल ऑफ यूट्रस, जब यूट्रस में कोई प्रॉब्लम आ जाता है, ठीक है, तो सर्जरी करते हैं उसको बोलते हैं हिस्टेक्टोमी। जो मैंने बोला था कि नसबंदी वाला उसको ट्यूबेक्टोमी और वैसेक्टोमी बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, फिर वाटर लॉस जो हम लोग देख रहे थे कि 2 litre water loss in 1 week, जो 1 वीक है जो लोचिया जो रुब्रा होता है, जो फर्स्ट स्टेप होता है, ठीक है, लोचिया का, उसमें 1 to 5 days तक होता है। तो ये जो 7 डेज तक का 1 वीक जो वाटर लॉस है वो 2 लीटर होते हैं। फिर बाकी जो रिमेनिंग टाइम होते हैं जैसे 5 वीक, जो नॉर्म 5 वीक या 14 डेज तक का टाइम होता है उसमें 1.5 लीटर वाटर लॉस होता है, ठीक है। तो ये रहा पूरा। पल्स में इंक्रीज हो जाएंगे, टेम्परेचर भी बढ़ जाएंगे, बॉडी ब्लड लॉस यहाँ पे देखिए वेजाइनल डिलीवरी में कितना होता है, 500 ml। Caesarean section surgical delivery होती है तो 1000 ml, hysterectomy में 1500 ml, ठीक है। फिर हिस्टेक्टोमी क्या होता है, रिमूवल ऑफ यूट्रस या यूट्रस का जो सर्जरी होता है उसको बोलते हैं। फिर उसके बाद water loss, 2 litre water loss 1 week में, 1.5 litre water loss in remaining 5 weeks में, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं कि जो वेट लॉस है वो 2 kg weight loss होते हैं except fetal placenta amniotic fluid, ठीक है। यहाँ पे जो वेट लॉस है फीमेल का उसका 2 kg weight loss होता है। कब होता है और किसको छोड़कर होता है कि जो उसका फिटल है, जो बेबी है अंदर में, उसको छोड़ करके, प्लेसेंटा जो रहता है उसको भी छोड़ करके, एमनियोटिक फ्लूइड को भी छोड़ करके, ये तीनों को हटा दो, फिर भी से जो वेट जो है वुमेन्स का वो 2 kg weight loss होता है, ठीक है। After delivery 2 kg weight loss होता ही है। जो बेबी है उसको छोड़ोगे तो प्लेसेंटा रहता है उसको भी छोड़ के और एमनियोटिक फ्लूइड को भी छोड़ करके। फिर उसके बाद मेंस्ट्रुअल एंड ओव्यूलेशन, कब मेंस्ट्रुअल और ओव्यूलेशन स्टार्ट होते हैं वुमेन्स में। लैक्टेशन मदर जो होते हैं उनमें मेंस्ट्रुअल स्टार्ट जो है 3 मंथ में होते हैं। जो ब्रेस्ट फीड कराते हैं मदर्स उनके में 3 मंथ के बाद ही स्टार्ट होते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल। फिर उसके बाद नॉन लैक्टेटिंग मदर जो ब्रेस्ट फीड नहीं कराते हैं उनके में जो है आफ्टर 1 मंथ, ठीक है, 1 मंथ में ही क्या होते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाते हैं। फिर एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग जो कराते हैं उनको 6 मंथ्स लग जाते हैं मेंस्ट्रुअल स्टार्ट होने में, ठीक है। तो ये रहा पूरा वेट लॉस। वेट लॉस 2 kg होता ही है फीटल्स को छोड़, बेबी को छोड़ करके, प्लेसेंटा को छोड़ करके, और जो एमनियोटिक फ्लूइड भरा रहता है प्रेगनेंसी के टाइम में उसको भी छोड़ करके 2 kg weight loss होता ही है। फिर मेंस्ट्रुअल और ओव्यूलेशन कब होता है लैक्टेटिंग मदर के अंदर 3 मंथ में, नॉन लैक्टेटिंग मदर में 1 मंथ में स्टार्ट हो जाता है, और जो एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कराती है उनको 6 मंथ लग जाते हैं मेंस्ट्रुअल स्टार्ट होने में, ठीक है। फिर जो ओव्यूलेशन है वो यहाँ पे देखिए कि नॉन लैक्टेटिंग मदर में 4 वीक यानी कि 1 मंथ में हो जाते हैं, लैक्टेटिंग मदर में 10 वीक्स लग जाते हैं, 2.5 मंथ हो जाते हैं, और एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग जो कराते हैं उनके 90% contraception अब 6 मंथ तक का रहता है एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग वाले में, ठीक है। तो ये रहा ओव्यूलेशन और मेंस्ट्रुअल का सेम है। फिर देखते हैं हम लोग कि मैनेजमेंट ऑफ normal puerperium, की जो परप्यूरियम होता है normal puerperium, उसको मैनेज कैसे करना है, क्या क्या केयर प्रोवाइड करना है वुमेंस को। तो यहाँ पे देखते हैं कि to restore health of mother, की जो हेल्थ ऑफ मदर है उसको क्या क्या करना है, rest and early ambulation, rest करने को बोलना है उनको। फिर इमोशनल सपोर्ट देना है उनको, जैसे हस्बैंड का सपोर्ट हो गया, ठीक है, फैमिली मेम्बर्स के सपोर्ट हो गए, सभी के सपोर्ट्स उनको मिलना चाहिए, तभी उनका जो सिचुएशन है वो बहुत जल्दी वो कोप अप कर सकती हूँ उस टाइम से। फिर डाइट ऑफ पेशेंट चॉइस, ठीक है, पेशेंट के चॉइस के अकॉर्डिंग, और उनको हैवी फाइबर डाइट देना चाहिए। स्लीप डेली जो है 8 to 10 hours उनका स्लीप होना चाहिए, 8 आवर्स नाइट में, 2 आवर्स जो है डे टाइम में होना चाहिए। इम्यूनाइजेशन एंटी-डी गामा ग्लोब्यूलिन, ठीक है, इसका इम्यूनाइजेशन देना चाहिए। एक और इम्यूनाइजेशन है उसका नाम मैं बताऊंगी लास्ट में, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसको लास्ट में मैं बताऊंगी, उसको आप ज़रूर देखिएगा। और वो जो है RH negative जो मदर होती है उनके लिए है वो, तो उसको देखना बहुत ज़रूरी है, आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। फिर यहाँ के मैटरनल इन्फेंट बॉन्डिंग, और जो मदर और फीटस का जो बॉन्डिंग है, जो बेबी का बॉन्डिंग है उसको बनाना, ठीक है। और पोस्टनेटल एक्सरसाइज, जो डिलीवरी के बाद एक्सरसाइज जो होते हैं वो भी करवाना, ताकि जो involution of uterus है, जो यूट्रस का जो नॉर्मल स्टेट में जो आना है वो अच्छे से आ सके और जल्दी हो सके, उसके लिए क्या करना है, पोस्टनेटल एक्सरसाइज करना है। फिर टू प्रिवेंट इन्फेक्शन, और मदर को इन्फेक्शन लगने के चांस बहुत होते हैं और बेबी को भी होते हैं, तो बेबी को तो प्रिवेंट करके रखना ही है। वो तो आप लोग जो चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग है उसमें पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। यहाँ पे हम लोग normal puerperium का देख रहे हैं। तो टू प्रोटेक्ट इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करना है, care of bladder and vulva, जो जेनाइटल ऑर्गन है उसका क्लीन करना है, केयर करना है। केयर ऑफ एपिसियोटॉमी वुंड, अगर आपका सीजेरियन सेक्शन से डिलीवरी हुआ है तो आपको जो सीजर्स लगे हुए होते हैं, जो टाके लगे हुए होते हैं, उसका केयर करना है अच्छे से, प्रॉपर ड्रेसिंग, ठीक है। फिर maintenance of asepsis and proper hygiene, और हाइजीन मेंटेन करके रखना है, जो इन्फेक्शन है उसको प्रिवेंट करके रखना है। इम्यूनाइजेशन, रुबेला वैक्सीन, TT, ये सारे चीज़ का इम्यूनाइजेशन कराना है। To take care of the breast and promote breast feeding, और क्या करना है कि ब्रेस्ट का केयर करना है अपने। फिर जो बेबी है उसको, जो मदर है उनको प्रमोट करना है ब्रेस्ट फीडिंग के लिए। To motivate mother for contraception, और जो contraception है अगर मदर अभी बेबी ली है तो उनको एडवाइस देना है कि अब जो बेबी हो वो 2-3 ईयर्स के बाद ही वो ले, तो उसके लिए उनको contraception के लिए एडवाइस करना है, जैसे कि कॉपर टी वगैरह जो हो गए, ठीक है, contraception मेथड, उसके बारे में उनको बताना है। फिर ट्रीटमेंट ऑफ माइनर एलिमेंट्स, अगर कुछ कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, माइनर एलिमेंट्स होते हैं तो कैसे ट्रीट करेंगे। आफ्टर पेन हो रहे हैं तो यूट्रस मसाज करेंगे, ठीक है, यूट्रस का मसाज करेंगे, एकदम हल्के हल्के मसाज करेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं देंगे। ज़्यादा ही पेन हो रहा है तो आइबुप्रोफेन यानी कि पेन किलर्स, ठीक है, एंटी स्पाज्मोटिक। फिर pain at site of perineum, अगर पेरिनियम के साइड में पेन हो रहा है तो उसी बात करेंगे, एनाल्जेसिक प्रोवाइड करेंगे। फिर treatment of anaemia, supplementary iron therapy, iron diet देंगे उनको अगर एनीमिया का कंडीशन है तो। फिर एबनॉर्मल परप्यूरम, एबनॉर्मल परप्यूरम कब कब होगा? प्यूरल फीवर, पायरेक्सिया, अगर उनको फीवर आ रहा है तब वो एबनॉर्मल परप्यूरम कहलाएगा। और परप्यूरम सेप्सिस हो जाएंगे, इन्फेक्शन के चांसेस रहेंगे तब, पेल्विक पेन होंगे, फीवर आ जाएंगे, foul smell, vaginal discharge, sub involution, ये सारा अगर कंडीशन है तब वो क्या कहलाएगा, एबनॉर्मल परप्यूरम। हम लोग अभी normal puerperium को पढ़े हैं। अगर उनको फीवर आता है, सेप्सिस है, इन्फेक्शन हो रहा है, ठीक है, अगर स्मेल आ रहे हैं उनके ब्लीडिंग से, सब इन्वोल्यूशन जो यूट्रस है अपने नॉर्मल नॉन प्रेग्नेंट स्टेट में अच्छे से नहीं आ पा रहे हैं, तो वो सारा कंडीशन क्या कहलाएंगे, नॉर्मल एबनॉर्मल परप्यूरम, ठीक है। फिर breast problem, retracted cracked nipple, अगर निप्पल्स जो है क्रैक्ड हैं और रिट्रैक्ट हो रहे हैं तो ये भी एबनॉर्मल के अंदर ही आएगा। ब्रेस्ट इंगॉर्जमेंट, स्वेलिंग हो जाना ब्रेस्ट में, मस्टाइटिस भी स्वेलिंग ही है। फिर ब्रेस्ट एब्सेस, उसमें पस वगैरह का फॉर्मेशन हो जाना। फेल्योर ऑफ लैक्टेशन, लैक्टेशन ना करा पाना मदर का और मिल्क का ना बन पाना, ये भी सारे किस में आता है, एबनॉर्मल परप्यूरम के अंदर। फिर यूरिनरी प्रॉब्लम जैसे retention of urine, incontinence infection, यूरिन करने में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, इन्फेक्शन है, ठीक है, ये सारे condition. Venous thrombosis, secondary haemorrhage जो पोस्टपार्टम हेमरेज होते हैं वो, फिर परप्यूरल साइकोसिस, ऑब्स्टेट्रिकल पाल्सी, ठीक है। तो ये सारा कंडीशन क्या करेगा, एबनॉर्मल परप्यूरम करेगा, ठीक है। तो अब मैं बताती हूँ आपको कि जो मैंने बताया था कि जो इम्यूनाइजेशन है उसके बारे में। तो ये जो इम्यूनाइजेशन है, if mother having RH negative, ठीक है, अगर वो मदर जो है RH negative mother है और उनका जो फर्स्ट डिलीवरी है, फर्स्ट बेबी है, ठीक है, तो उनको सेकेंड बेबी में प्रॉब्लम होती है। आप सबको पता है कि जो RH negative mother है उनको प्रॉब्लम होती है सेकेंड बेबी में, उनको फर्स्ट बेबी जैसे ही उनको कंसीव होता है तो वो लेना चाहिए तो एबॉर्शन नहीं करना चाहिए या कोई भी कंडीशन से उनको रोकना नहीं चाहिए, और अगर उनका कंसीव होता है प्रेगनेंसी तो उनको कंटिन्यू रखना चाहिए, ठीक है। तो अगर मदर जो है RH negative mother है तो बेबी के डिलीवरी के बाद उनको रोगन एंटी डी का, ठीक है, इंजेक्शन लगता है विद इन 72 आवर्स का। डिलीवरी के बर्थ के, बेबी के बर्थ के ठीक 72 आवर्स के अंदर में कभी भी उनको क्या लगना है, रोगन एंटी डी, ठीक है। अगर RH negative mother है तो उनको क्या लगना है, रोगन एंटी डी का इंजेक्शन लगना है। कब लगना है, 72 आवर्स के अंदर, और कितना लगना है, 250 माइक्रोग्राम IM, ठीक है, IM लगेगा, इंट्रामस्कुलर 250 माइक्रोग्राम 72 आवर्स के अंदर में। और जो इम्यूनाइजेशन है उसका नाम क्या है, रोगन एंटी डी। ये क्यों लगाया जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख, मैं बताती हूँ कि जो फादर है उनका जो है RH जो है पॉजिटिव है और जो मदर है उनका RH जो है नेगेटिव है, ठीक है। तो जो नेगेटिव वाले मदर होते हैं उनको फर्स्ट बेबी जो है कंसीव करना ही चाहिए, अगर नहीं करते हैं तो उनको सेकंड बेबी में प्रॉब्लम, बहुत प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पे देखिए कि क्या होता है, फादर का जो ब्लड है RH जो है पॉजिटिव है, मदर का जो है RH negative है, तो ये दोनों से जो बेबी, जो फर्स्ट बेबी रहेंगे उनका जो है RH जो है क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो ये जो पॉजिटिव RH है और ये जो नेगेटिव RH है, जब बेबी, ठीक है, जब मदर और बेबी का ब्लड मिक्स हो जाता है डिलीवरी के बाद, ठीक है, जो प्लेसेंटा का एक्सपल्सन होता है उस टाइम में जो मदर और बेबी का जो ब्लड है मिक्स हो जाती है, ठीक है, उस टाइम में जो बेबी का जो RH positive है, ठीक है, उसका जो एंटीबॉडी है वो मदर के बॉडी के अंदर रुक जाता है, ठीक है। तो अगर इस एंटीबॉडी ऐसी ही रहेगा तो इसीलिए इसी एंटीबॉडी के प्रेजेंट होने की वजह से जो RH negative mother है उनके में सेकंड प्रेगनेंसी के टाइम में जो RBC होते हैं, ठीक है, RBC होते हैं उसका डिस्ट्रक्शन हो जाता है, मतलब हीमोलाइसिस हो जाता है RBC का, RBC form नहीं हो पाते हैं, इसलिए उनका सेकंड जो बेबी रहता है वो नहीं बन पाता है, उसका डेवलपमेंट नहीं हो पाता है और एबॉर्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इसी चीज़ को रोकने के लिए ही रोगन एंटी डी का इम्यूनाइजेशन वैक्सीन दिया जाता है RH negative mother को, ठीक है। तो I hope का आपको समझ आया होगा ये RH negative वाला मैटर कि जो मदर है वो RH negative होती है, ठीक है, RH negative mother. फिर जो बेबी है वो RH positive हो जाता है, तो जो बेबी का जो ब्लड है वो मदर के ब्लड से मिक्स हो जाता है, तो बेबी के जो ब्लड में एंटीबॉडी जो होते हैं वो मदर के में पहुंच जाते हैं, तो जो मदर का ब्लड है वो RH negative है, ठीक है, और बेबी का जो RH positive जा रहा है, तो ये दोनों का, ये जो RH positive का जो एंटीबॉडी है वो सेकेंड टाइम जो बेबी कंसीव करती है मदर, उसके लिए वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। जो RBC बनते हैं उसको डिस्ट्रॉय कर देता है, यानी कि जो RBC होता है उसका हीमोलाइसिस कर देता है, ठीक है, RBC का हीमोलाइसिस। इसलिए क्या होता है कि जो सेकेंड बेबी है वो डेवलप नहीं हो पाती। यही रीज़न है RH negative mother का सेकेंड टाइम में कंसीव करना बहुत प्रॉब्लम होता है, बहुत ही क्रिटिकल होता है, ठीक है। तो उसी के लिए ये जो है वैक्सीन रोगन एंटी-डी की दी जाती है ताकि वो एंटीबॉडी को रोक सके, ठीक है, और हीमोलाइसिस को रोक सके RBC का। तो ये रहा इम्यूनाइजेशन। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको पूरा वीडियो क्लास समझ आया होगा, आपको पूरा ऑल डिटेल normal puerperium क्या होता है वो पता चल ही गया होगा कि जो normal puerperium है वो 36 वीक्स तक की होते हैं, सॉरी 6 वीक्स तक की होती हैं, ठीक है। और बर्थ से स्टार्ट हो जाता है एक्सपेल्सन ऑफ प्लेसेंटा के डिलीवरी होने के बाद ही ये टाइम स्टार्ट हो जाता है। नॉर्मल involution of uterus होना, यूट्रस का अपने नॉन प्रेग्नेंट स्टेट पे आना, नॉन अपने जो पेल्विक ऑर्गन है प्री प्रेग्नेंट स्टेट में जैसे होता है, जो प्रेग्नेंट नहीं होते हैं जैसे उनका यूट्रस जो उनके पेल्विक ऑर्गन में प्रेजेंट होते हैं, वैसे ही स्टेट में आने को ही बोलते हैं normal puerperium. अगर उसमें कोई चीज़ प्रॉब्लम हो रही है या तो ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है या इन्फेक्शन है, फीवर आ रहे हैं, तो ये इस ऐसा अगर कंडीशन हो रहा है तो उसको एबनॉर्मल puerperium बोलते हैं। और ये इस प्रॉब्लम के बगैर ही उनका ब्लीडिंग जो है 14 डेज़ तक की जो लोचिया होती है, ठीक है, वो प्रेजेंट है तो उसको बोलते हैं normal puerperium. और जो नॉर्मल कंडीशन पे ही उनका जो यूट्रस जो है वो अपने नॉर्मल स्टेट में आ जाते हैं, उसको बोलते हैं normal puerperium. तो I hope आपको पूरा ये क्लास समझ आया होगा। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड लोग तक, और ये आपके थ्योरी के साथ साथ जो कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम होते हैं उसके लिए भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें अमाउंट ऑफ ब्लीडिंग पूछते हैं, टाइप्स ऑफ लोचिया पूछते हैं, ठीक है, इन्वॉल्यूशन, सब इन्वॉल्यूशन, ये सब पूछा जाता है। तो आप इसको अच्छे से रीड कर लीजिए और थ्योरी एग्ज़ाम के लिए आपके लिए लिखने के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए bye bye, wish you all the best and good luck.